Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे TRIPURA UNIVERSITY की, जो कि एक Central University है, बी प्लस प्लस ग्रेडेड है नैक की तरफ से, बेसिकली एक्रेडिटेड है एंड इनकी तरफ से इनवाइट किए गए हैं applications for PhD। So yes, इस इन्फॉर्मेशन को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप इस इन्फॉर्मेशन को देखने के लिए, अप्लाई करने के लिए इनके ऑफिशियल वेबसाइट tripurauniv.ac.in पे विजिट कर सकते हैं। तो जब आप यहाँ पे विजिट करेंगे तो स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे एक सेक्शन या ऑप्शन दिख रहा है ना, क्लिक हेयर का PhD एडमिशन, तो क्लिक करिएगा। ठीक है, अभी हम भी क्लिक करेंगे एंड देखेंगे रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ये सारी चीज़ें। तो बहुत ही ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली नहीं है वेबसाइट, ठीक है, तो इसे ओपन करें। उससे पहले है हमें नोटिफिकेशन देखना। सो जब आप और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एडमिशन का सेक्शन दिख रहा है, राइट, इस पर क्लिक करिएगा। So next portal page open हो जाएगा जो कि है एडमिशन से रिलेटेड। सो इसमें आपको थर्ड ऑप्शन दिख रहा है नोटिफिकेशन का, तो यस, उसी के थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हैं। और चलिए देखते हैं सबसे पहले एडमिशन नोटिफिकेशन। इससे आपको सीट, सब्जेक्ट, क्राइटेरिया, जो पूरा प्रोसेस है वो सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। So yes, TRIPURA UNIVERSITY, a central university, tenth of March को नोटिफिकेशन आया है, नोटिस आया है PhD एडमिशन का। So RET, that is research eligibility test, entrance conduct करवाया जा रहा है डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की तरफ से। बट हाँ, अगर आप नेट सेट क्वालिफाइड हैं, गेट है, जे आर एफ एक्सेट्रा, एम फिल किया हुआ है, तो आप सभी एग्जेम्प्टेड हैं, आप डायरेक्टली इंटरव्यू में पार्ट ले पाएंगे, इंटरव्यू दे पाएंगे। सो फैकल्टी ऑफ साइंस में कितनी सीट्स हैं? सो सबसे पहले बॉटनी है जिसमें कि थ्री सीट्स हैं, then chemical and polymer engineering one, chemistry five, C S C two, material science and engineering six, electronics and communication three, then forestry and biodiversity six, geography and disaster management eleven, human physiology two, then I T information technology seven, pharmacy three, then maths nineteen seats, microbiology या microbiology twelve, then zoology, zoology two, physics six, stats three, right. After that arts and commerce, इसमें बिजनेस मैनेजमेंट में सिक्स है, कॉमर्स में टू है, इकोनॉमिक्स में फाइव है, एजुकेशन में फोर। सो ये ना टोटल सीट्स हैं ओवरऑल सारी कैटेगरीज का कंबाइन करके। सो यस, इसके बाद हिस्ट्री है, सो हिस्ट्री में फोर सीट्स हैं, then philosophy seven, pol science ten, physical education four, psychology nine, rural studies three, Sanskrit seven, English three, music six, fine arts five, tribal and ethnic studies three. Okay, so ये फिफ्टीन सब्जेक्ट्स हैं और जितनी भी सीट्स हैं, ठीक है। Criteria, so six, fifty five percent marks हैं मास्टर्स डिग्री में, तो आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। मेन जो सब्जेक्ट यहाँ लिखा हुआ है उसमें हो, कंसर्न सब्जेक्ट में या उससे अलाइड जो सब्जेक्ट्स होते हैं उसमें, तो आप एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पॉइंट, जे आर एफ हैं आप या फिर नेट स्लेट सेट गेट है या टीचर फेलोशिप होल्डर्स हैं या एम फिल किया है या TRIPURA UNIVERSITY में रेगुलर फैकल्टी की तरह एक साल से ज़्यादा तक काम किया है, वर्क किया है, तो आप सभी एग्जेम्प्टेड हैं। आपको रेट एग्जाम में पार्टिसिपेट नहीं करना, अपीयर नहीं करना है। सो यस, ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना, ऑफलाइन एप्लीकेशन नहीं करना है। देन लिस्ट वगैरह आ जाएगी, वेबसाइट पे डिस्प्ले हो जाएगी। Then date of exam, so अभी के लिए जो रेट है वो इलेवेंथ फोर्थ को शेड्यूल्ड है, ठीक है। So eleventh April twenty twenty three and उसके बाद वाइवा होगा same day and viva would be conducted on the same day और द नेक्स्ट डे। तो अगर सेम डे पॉसिबल हुआ तो सेम डे, नहीं तो नेक्स्ट डे। सो इलेवेंथ और ट्वेल्थ अभी के लिए यही इन्फॉर्मेशन है। देन रेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, 200 मार्क्स का होगा, दो सेक्शंस हैं इसमें ओवरऑल रेट में, रिटन एंड वाइवा। सो अगर आप रिटन क्वालिफाई करेंगे या एग्जाम्प्टेड है तो आप वाइवा दे पाएंगे। Both written and viva, okay, so hundred hundred marks का है। सो जो 200 मार्क्स हैं वो टोटल एग्जाम के हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है क्वालिफाइंग मार्क्स तो 50% है रेट एग्जाम के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पेपर पैटर्न है, सो 50 शॉर्ट क्वेश्चन होंगे दो दो मार्क्स के रेट में, एंड इसके अलावा यहाँ पे नोट में कुछ पॉइंट्स है। सो इन चीज़ों को देख लीजिएगा। उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शंस है कि फॉर्म कैसे फिल करना है, तो पोर्टल पे विजिट करना है। सेकेंड अप्रैल लास्ट डेट है, सेकेंड अप्रैल तक यू कैन अप्लाई। देन इन सारे स्टेप्स को पढ़ लीजिएगा, क्या कैसे करना है, सारी चीज़ें अरेंज कर लीजिएगा जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, and then you can apply. Talking about application fees, so unreserved E W S O B C के लिए 800 है, S C S T P W D के लिए है 600, राइट। देन यस, ये सारे पॉइंट्स हैं तो बेसिक हैं, आप इन्हें पढ़ लीजिएगा, आप समझ जाएंगे कि अप्लाई कैसे करना है। And I think yes that is it for today. एक बार हम वेबसाइट विजिट कर लेते हैं, पोर्टल देख लेते हैं जिसके थ्रू आपको अप्लाई करना है। सो यस, ये है पोर्टल, तो आप उस ऑप्शन के थ्रू आए, चाहे जो मैंने इनिशियली आपको दिखाया था क्लिक हेयर का जो ऑप्शन था, या और किसी के ऑप्शन के थ्रू आए, या जो पीडीएफ अभी हमने देखी जिसमें सीट्स वगैरह है, बुलेटिन देखा, उसमें जो लिंक है उसके थ्रू भी विजिट कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में I will try to provide the link. Now new registration का ऑप्शन है, इस पर जाकर के आप रजिस्टर कर सकते हैं। बाकी कुछ स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे तो नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हैं होम वेट, यहाँ पे ऑप्शंस तो लिखे हैं जैसे पब्लिक नोटिस है, प्रोस्पेक्टस है, वेबसाइट है, शेड्यूल या स्केड्यूल है, तो इसमें कुछ खास नहीं है। जब आप स्केड्यूल भी देखेंगे तो इसमें भी आपको सिर्फ सब्जेक्ट्स एंड लाइव है, जो एडमिशन है वो सारी ही चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो हाँ, इसको देख लीजिएगा, कुछ में क्लोज लिखा है, कुछ में लाइव लिखा है। तो फ़िलहाल के लिए जो इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको दे दी है। And yes, if you are interested and you are eligible तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, कोई इशू है तो मुझे, मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। And yes, thank you so much for watching this video.